नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Exams Fighters में। और दोस्तों, काफ़ी समय के बाद हाजिर हुआ हूँ आप लोगों के सामने। कारण यह है कि हमारी टीम इस लॉकडाउन में पूरी तरह से आपके लिए वर्क कर रही है। जी हाँ, आपका जो एप्लीकेशन है Exams Fighters, जिसे आप लोगों ने इतना प्यार दिया, आने वाले समय में इस पर लाइव क्लासेस, सारे एग्ज़ाम्स के टेस्ट मटेरियल, टेस्ट सीरीज़ और जितने भी मटेरियल्स हैं एग्ज़ाम्स के, वो सब कुछ आपको हमारे एप्लीकेशन पे एक ही जगह मिलने वाला है। सारा चीज़ उसी पे लगा हुई है हमारी टीम और उसी पे वर्क चल रहा है। अपने खाली समय में पूर्ण इस्तेमाल हमारा जो है एप्लीकेशन को लेकर ही चल रहा है। साथ ही साथ टेलीग्राम पे भी क्विज आप देख रहे हैं कि पर डे चार हज़ार से ऊपर लोग जो है आ, हमारे टेलीग्राम पे जो है क्विज का जो है फ़ायदा उठा रहे हैं और उसमें जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं। आप भी पार्टिसिपेट कर, कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। हमारी एप्लीकेशन में भी क्विज है हमारे पेड मेंबर्स के लिए, जो Sectional Quiz सारा जितने भी सब्जेक्ट हैं सारा जो है वहाँ पे क्विज मिलेगा आपको। लेकिन उससे पहले सबसे महत्वपूर्ण जो इस समय जो ये वैश्विक आपदा है कोविड नाइन्टीन के रूप में हमारे समक्ष है, इसको जो है जो गाइडलाइंस है सरकार की, आप पूरी तरीके से फॉलो करिए। आप घर में ही रहिए और सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करिए, क्योंकि कोई वैक्सीनेशन अभी तक इसका नहीं बना और सिर्फ और सिर्फ यही उपाय है कि हम सोशल डिस्टेंस मेंटेन करके अपने घरों में रह के जो है इस बीमारी से जीत सकते हैं। अन्यथा आने वाले समय में ये बीमारी बहुत ही भयानक होने वाली है। ठीक है, अगर आप मेंटेन करेंगे सोशल डिस्टेंस को तो ये आपदा जल्द हमारे सर से जो हट जाएगी, सब कुछ सही हो जाएगा, इकॉनमी भी सही हो जाएगी, सब कुछ सही हो जाएगा। बस आपको सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना और इस बीमारी को जल्द से जल्द दूर भगाना है। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो छठी जेपीएससी और सातवीं जेपीएससी से रिलेटेड है, आपको पता है। और कुछ दिन पहले भी हमने अपने पेज पे बताया था कि छठी जेपीएससी सातवीं जेपीएससी से लेके जो है हम आपको बताएंगे, लेकिन उस दिन जो है हमारे पास कुछ प्रॉपर न्यूज़ नहीं था, इस वजह से हमने आपको नहीं बताया। लेकिन आज है तो हमने सोचा आपसे कुछ बात कर ही ली जाए। ठीक है, तो सबसे पहले सातवीं जेपीएससी पे बात करते हैं। सातवीं जेपीएससी का जो अधियाचना वापस लिया गया था, जो उसमें कुछ विसंगतियाँ थी आरक्षण को लेके और भी कुछ कुछ, लगभग उसका जो नया फॉर्मेट है बन के लगभग जो नया फॉर्मेट है वो रॉ जो है तैयार हो चुका है। ठीक है, उसमें क्या चेंजेस होना है वो भी लगभग तैयार हो चुका है और सब कुछ कंप्लीट था, मोटा मोटी एक रॉ फॉर्म में तैयार हो चुका है। उसमें क्या चेंजेस होने वाले हैं सब कुछ, तो उसकी भी फाइल मंगाई गई थी और वो आगे संलेख बनता है, उसके बाद वो कैबिनेट में जाता है। तो ये प्रोसेस बस ये संलेख और कैबिनेट वाला नहीं हो पाया है और फिलहाल अभी ये होगा भी नहीं, क्योंकि कार्मिक पूरी तरीके से बंद है और कार्मिक जो है पॉलिसी मेकिंग का जो है वो ऑफिस है तो वो खुलना आवश्यक नहीं था, इस वजह से वो पूरी तरीके से बंद है। तो फिलहाल जो है सातवीं जेपीएससी भी कोई काम नहीं चल रहा है। लेकिन जब भी वो वैकेंसी आए, जब जब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, जब ऑफिस खुलने लगेंगे तो उस पर काम तो अवश्य होगा। ठीक है, ये कहना अतिशयोक्ति होगी कि जो वैकेंसीज नहीं आएंगी वगैरह वगैरह वगैरह, थोड़ा समय लगेगा चीज़ों को सामान्य होने में, लेकिन आएगी ये निश्चित है। तो आप जो है छात्र पढ़ाई जारी रखिएगा और जो बुक लिस्ट है जिसकी आप बराबर डिमांड कर रहे हैं साथी जेपीएससी को लेके, वो बुक लिस्ट भी हमारे चैनल पे दो से तीन दिनों के अंदर जो है हम अपलोड कर देंगे। बस आपको उतनी ही बुकें पढ़नी है, उससे ज़्यादा नहीं पढ़नी है। आपका प्रीलिम्स जो है बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा। मेंस पे कुछ दिनों के बाद चर्चा करेंगे कि मेंस की तैयारी कैसे करनी है। तो साथ ही जेपीएससी वाले छात्र बिना निसंकोच अपनी तैयारी जारी रखिएगा।
एग्ज़ाम बड़ा है, लड़ाई भी बड़ी है, तो आपको पढ़ना भी बड़ा ही पड़ेगा, ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। चूँकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है, सीटें भी कम रहेंगी तो बहुत ज़्यादा सीटें बहुत ज़्यादा तो नहीं रहेंगी कि हज़ार क्रॉस कर जाएंगी, तो आपके लिए कंपटीशन भी टफ होने वाला है। इस लॉकडाउन में हर सिंसियर लड़का पढ़ाई कर रहा होगा, तो आपके लिए तो ऑब्वियस सी बात है कंपटीशन टफ होने वाला ही है। तो आप इस खाली समय में अपनी पढ़ाई का जो है अपनी समय का सदुपयोग करिए और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। और छठी जेपीएससी पे मैं आपको बता दूं कि छठी जेपीएससी पे जो समाचार मिल रहे हैं वो समाचार ये है कि रिज़ल्ट पूरी तरह से बन के तैयार है। और चूंकि आज ऑफिस में जो कुछ छूट दी गई है बीस अप्रैल से, तो मैं आज आपको बता दूं प्रेजेंटली में बारह बजे तक जो है तीन मेंबर जो है जेपीएससी के ऑफिस में पहुंचे हुए थे और एग्जामिनेशन कंट्रोलर और चेयरमैन सर अभी भी एब्सेंट थे। बारह बजे तक की मैं सूचना दे रहा हूं, लेकिन पूरी संभावना है कि आपका रिजल्ट अब जारी हो सकता है, वो कभी भी जारी हो सकता है, मैं आपको बता दूं। लेकिन लेकिन ध्यान दीजिएगा मेरी इस शब्द लेकिन पे, लेकिन चूंकि ये आपदा ऐसी है हमारे राज्य पे और जो पूरे विश्व पे कह सकते हैं आई हुई है, तो इस समय कोई भी फैसला कंक्रीट नहीं हो सकता, फैसले कभी भी बदल सकते हैं। लेकिन पूरी संभावना है कि आपका रिजल्ट कभी भी प्रकाशित हो सकता है। तो छठी जेपीएससी वालों के लिए एक गुड न्यूज़ यही है। और उसमें कोई if and but नहीं होगा, रिजल्ट जारी होगा, उसमें किसी तरह का कोई संदेश नहीं है, ना ही कोई वो कैंसिलेशन उसका होने जा रहा है, ये भी मैं आपको बता दूं। तो आपके लिए गुड न्यूज़ यही था कि छठी जेपीएससी का रिजल्ट कभी भी प्रकाशित हो सकता है। और कुछ केसेस में अगर कुछ ऐसी इमरजेंसी आ जाती है तो ही आपका टलेगा, कुछ दिनों के लिए टल सकता है, लेकिन अब आपका रिजल्ट बनकर तैयार है, कभी भी जारी हो सकता है। तो छठी जेपीएससी के बारे में हमने बता दिया, सातवीं जेपीएससी के बारे में बता दिया, साथ ही साथ एक न्यूज़पेपर की कटिंग थी उस पर भी बात कर लें, थोड़ा सा बात करते हैं, हालांकि उचित समय तो नहीं है उस पर बात करने का। यह आज किसी न्यूज़पेपर में आया था, किस न्यूज़पेपर में आया था, अच्छा ये हिंदुस्तान में ये दिया हुआ है, हिंदुस्तान में आया था। इसमें दिया गया है सरकार द्वारा लगभग सैंतीस हज़ार नियुक्तियों की प्रक्रिया शुरू की गई थी। सैंतीस हज़ार पता नहीं ये डाटा कहाँ से लाते हैं, भगवान जाने ये पेपर वाले डाटा कहाँ से लाते हैं। उसमें लिखा हुआ आगे पढ़ते हैं, पिछले दिनों हेमंत सरकार ने नियुक्ति पर रोक लगा दी है जब तक स्थानीयता, आरक्षण और नियोजन नीति स्पष्ट नहीं होगी। पता नहीं है न्यूज़पेपर वाले कहाँ से ये न्यूज़ लाते हैं, I don't know. ये बिल्कुल न्यूज़ उसी तरह है जैसा प्रभात खबर ने जेपीएससी को कैंसिल कर दिया था। खैर अब इस पर बात नहीं करेंगे, इन उचित समय नहीं है इन सब चीज़ों पर बात करने का। एक बार स्थिति सामान्य हो जाए, हम कोविड नाइन्टीन से निपट जाएँ, फिर इन सब चीज़ों पे भी बात करेंगे, ठीक है। लेकिन छात्रों को बस हमारा जो हमारी टीम का यही संदेश रहेगा कि आप अपनी पढ़ाई जारी रखिए, डीमोटिवेट मत होइए। समय मिला है तो उस समय का पूर्ण सदुपयोग अपनी सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे लगाइए। वैकेंसीज कभी भी आएंगी, देर तो होंगी ये तो निश्चित है, वैकेंसीज आगे कभी भी आएंगी तो आपकी तैयारी इतनी होनी चाहिए कि आपका एग्ज़ाम इजीली क्रैक हो जाए। समय मिला है तो उसका पूर्ण इस्तेमाल करिए। तो आज के लिए इतना ही, आगे जो भी होगा अपडेट आपको हमारे एग्जाम फाइटर चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।